आईएएस और आईपीएस एक ऐसा पेशा जो युवाओं को हमेशा से आकर्षित करता है। देश में हर साल लाखों युवा इस नौकरी का सपना देख परीक्षा देते हैं, लेकिन कुछ ही इसमें सफल हो पाते हैं। आज हम आपको एक ऐसी महिला आईएएस की बात बता रहे हैं जो महज 23 साल की उम्र में आईएएस बन गई थी। smita sabharwal देश की सबसे कम उम्र की महिला आईएएस अधिकारियों में से एक है। सिविल सेवा की परीक्षा में स्मिता को चौथी रैंक मिली थी। smita sabharwal भारतीय प्रशासनिक सेवा की अधिकारी हैं। उन्हें पीपुल्स ऑफिसर यानी जनता का अधिकारी भी कहा जाता है। इसकी वजह यह है कि उन्होंने जनता पर केंद्रित कई योजनाओं का सफलता से अमल किया। smita sabharwal किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर एक्टिव नहीं है, लेकिन उनके फैंस ने कई सारे पेज बना रखे हैं जिस पर हजारों लाइक्स हैं। दार्जिलिंग में जन्मी smita sabharwal कर्नल प्रणब दास की बेटी है और हैदराबाद के फ्रांसीसी डिग्री कॉलेज से कॉमर्स में ग्रेजुएट स्मिता ने महज 23 साल की उम्र में आईएएस परीक्षा पास कर ली थी। उन्हें ऑल इंडिया रैंकिंग में चौथा स्थान मिला था। स्मिता ने आईपीएस ऑफिसर डॉक्टर अकुन सभरवाल से शादी की है। उनके दो बच्चे हैं, नानक और भुविश। smita sabharwal की पहली नियुक्ति चित्तूर जिले में बतौर सब कलेक्टर हुई थी। फिर आंध्र प्रदेश के कई जिलों में एक दशक तक काम करते रहने के बाद उन्हें अप्रैल 2011 में करीमनगर जिले का डीएम बनाया गया। स्मिता कई सारे अवार्ड से भी नवाजी जा चुकी हैं। उन्होंने हेल्थ केयर सेक्टर में अम्मलाना प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। इस प्रोजेक्ट की सफलता के चलते स्मिता को प्राइम मिनिस्टर एक्सीलेंस अवार्ड भी दिया गया। स्मिता उस वक्त अचानक चर्चा में आई थी जब आउटलुक मैगजीन ने अपने कार्टून में उन्हें रैंप वॉक करते हुए दिखाया था, जिसके बाद उन्होंने मैगजीन को नोटिस थमा दिया था। यही नहीं, एक बार तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव उनकी फोटो खींचते देखे गए थे। कुछ भी हो, लेकिन smita sabharwal ने हमेशा जनता का भला किया, जिस वजह से उन्हें जनता का अधिकारी कहा जाता है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.